सभी लोगों का स्वागत है। हम लोग UP-PGT के हल प्रश्न पत्र को पढ़ रहे हैं। आज 2003 का पेपर देखेंगे। तो आज का पहला प्रश्न है, हरिहरौ शब्द का विग्रह होगा। यही है, हरिहरौ का शब्द का विग्रह होगा। हरिश्च हरौ च हरिश्च हरश्च हरिच हरौ हरिहरौ च। महोदय ठीक है, हरिश्च हरश्च, विकल्प बी आपका सही उत्तर है। ये द्वंद्व समास के अंतर्गत आता है, द्वंद्व समास का ये उदाहरण है। इससे नहीं लगता उससे बना है। हरिहरो शब्द का विग्रह होगा हरिश्च हरश्च। ये द्वंद्व समास के तीन भेद हैं, कौन कौन से? इतरेतर, समाहार और एक शेष। जिसमें आपको हरिश्च हरश्च कहाँ किसका उदाहरण है? हरिहरो द्वंद्व समास का है, लेकिन ये समाहार का नहीं है, इतरेतर द्वंद्व समास का उदाहरण है। सप्तर्षया में कौन सा समास है? सप्तर्षया में कौन सा समास है? अव्ययी भाव, तत्पुरुष, द्वंद्व, बहुव्रीहि। तो सप्तर्षया कई बार पढ़ाया जा चुका है, जो कि तत्पुरुष का उदाहरण है। कृष्ण श्रिता हो गया आपका, धान्यार्थ हो गया, नखैर भिन्ना हो गया, ये सब क्या कूपतिता हो गया, ये सब किसका है? तत्पुरुष का ही उदाहरण है। विकल्प भी सही उत्तर हो जाएगा। सहरी में कौन सा समास है? सहरी में अव्ययी भाव है कि तत्पुरुष की बहुव्रीहि की द्वंद्व? तो सहरी किसका है? अव्ययी भाव का है। ध्यान रखिएगा, सोलह अर्थों में अव्ययी भाव समास होता है, जिसमें एक सहरी भी है। विकल्प ए आपका जैसे उपगंगम, उपकृष्णम, प्रतिदिनम, प्रत्येकम और क्या अनुरथम, ये सब व्ययी भाव के उदाहरण है। उपकृष्णम, ठीक, यथाशक्ति, सब अव्ययी भाव सब के उदाहरण मिलते हैं। उपराजम में कौन सा समास है? बहुव्रीहि, तत्पुरुष, अव्ययी भाव, द्वंद्व। तो उपराजम में भी किसका है? अव्ययी भाव समास है। ध्यान रखिए, उपराजम, उप आपका क्या है? अव्यय पद है। राजम मिलकर नपुंसक लिंग हो जाता है। जब सारा पद मिलकर नपुंसक लिंग हो जाता है और एक वचन हो जाता है तो क्या होता है? और वह अव्यय बन जाता है, तो वही अव्ययी भाव समास होता है। तो उपराजम, उपकृष्णम, उपगंगम, ये सब क्या है? अव्ययी भाव के उदाहरण ही है। कुपुरुषा में कौन सा समास है? कुपुरुष नई तत्पुरुष समास है, प्रादि तत्पुरुष है, गति तत्पुरुष है कि उपपद तत्पुरुष है? तो कुपुरुष है, कुत्सिता पुरुष है, क्यों? तो क्या हो जाता है ये? प्रादि तत्पुरुष का उदाहरण है। किस तत्पुरुष का? तो ध्यान रखिएगा, प्रादि तत्पुरुष का उदाहरण है। रामकृष्ण में कौन सा समास है? एक शेष द्वंद्व समाहार, इतरेतर उपयुक्त में से कोई नहीं, तो क्या हो जाएगा? ये द्वंद्व समास में इतरेतर द्वंद्व का है। जैसे हरिहरो हरिश हरिश हरश हमने पढ़ा, वैसे ही इतरेतर द्वंद्व का है रामकृष्ण। विकल्प सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, चंद्रशेखरा में कौन सा समास है? चंद्रशेखरा में समानाधिकरण बहुव्रीहि है, व्यधिकरण बहुव्रीहि है, तत्पुरुष है, द्वंद्व है। तो चंद्रशेखरा में किसका समास है? तो व्यधिकरण बहुव्रीहि का है। ध्यान रखिएगा, व्यधिकरण बहुव्रीहि के अंतर्गत आता है चंद्रशेखर, चंद्रम शेखरे यस, चंद्रशेखरे यस है ना।
अगला देखिए, पितरौ शब्द का विग्रह है। पितरौ किसका, का विग्रह क्या का माता च, पिता च। और यह एक शेष द्वंद्व समास का उदाहरण है। किसका? एक शेष, जहाँ एक पद शेष होता है, जैसे पितरौ है तो दो पद, माता च पिता च, पर बचा क्या? पितरौ। तो विकल्प सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, हरित्राता में कौन सा समास है? हरित्राता में द्वितीय तत्पुरुष है, तृतीय तत्पुरुष है, चतुर्थी षष्ठी है। तो हरिणा त्रातः तृतीय तत्पुरुष, जब आप इसे समास विग्रह करेंगे तो क्या आएगा? तृतीय आएगा, विकल्प आपका बी सही उत्तर हो जाएगा, हरिणा त्रातः। न खैर भिन्न, नख भिन्न, है ना? ऐसे संकुल संकुला खंड, ये सब तत्पुरुष के अंतर्गत आते हैं। अब ब्राह्मण में कौन सा समास है? अव्ययी भाव, बहुव्रीहि, द्वंद्व तत्पुरुष। तो तत्पुरुष है, नई तत्पुरुष है। कैसा तत्पुरुष है? तो नई तत्पुरुष समास है। विकल्प डी सही उत्तर होगा। और अपुत्र पूछेगा तो नई बहुव्रीहि समास है। ठीक है, इसका ध्यान रखिएगा। यस च भावन भाव लक्षणम सूत्र है। कर्म कारक का, करण कारक का, पदान कारक का, अधिकरण कारक का। तो यश स्वभावन भाव लक्षणम ये अधिकरण कारक का है। किसका? इसमें सप्तमी विभक्ति का विधान होता है। और यह जो है यश च भावन भाव लक्षणम से क्या होता है? अधिकरण, आधार अधिकरण से अधिकरण संज्ञा होती है। और इसमें भी क्या होगा? अधिकरण कारक का ये भी सूत्र है। तो विकल्प आपका डी सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कर्त कर्मणो कृति सूत्र है। किसके अंतर्गत आएगा? संप्रदान कारक, करण कारक, संबंध कारक, कर्म कारक। क्या होगा? तो कर्म, कर्तृ कर्मणो कृति संबंध कारक से संबंधित है, षष्ठी विभक्ति के अंतर्गत आता है। विकल्प सी आपका सही उत्तर। जैसे जगता कर, कर्ता कृष्ण। मातुर निलीयते कृष्ण रेखांकित पद में कौन सी विभक्ति है? तो यहाँ पर आपको मातु हमें बताना है कौन सी विभक्ति है। तो बताइए, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, सप्तमी। तो क्या है? अंतर्धौ एना दर्शनम क्या है? अंतर्धौ एनान दर्शनम इच्छति, यह सूत्र है और उसका उदाहरण है मातुर निलीयते कृष्ण, माता से कृष्ण छिपते हैं, अब माता से अपने आप को छिपाते हैं। तो यहाँ पर पंचमी होगी, विकल्प सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। मातु में पंचमी है ना कि षष्ठी। बालकेभ्य मिष्ठान्नम रोचते रेखांकित पद में कौन सी विभक्ति है? तो यहाँ भी किसमें पूछा जाएगा? बालकेभ्य में कौन सी विभक्ति है? तो जो रोचते रुच धातु के आने पर क्या होता है? चतुर्थी विभक्ति होती है। तो यहाँ बालकेभ्य में क्या है? चतुर्थी का बहुवचन है। बालकों को मीठा पसंद है या मिठाई पसंद है, तो बालकेभ्य मिष्ठान्नम रोचते। ठीक है, तो विकल्प भी आपका सही उत्तर है। रुच्यर्था नाम प्रेमाण सूत्र है ना, यही है ना, रुच्यर्था नाम प्रेमाण है। चलिए, जटाभिस्तापसा में तृतीय विभक्ति का हेतु है इत्थंभूत लक्षण करणता अंग विकार उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जटाभिस्तापसा में तृतीय विभक्ति का क्या हेतु हो सकता है? इत्थंभूत लक्षणता। ठीक है, अंग विकार की बात कहाँ आती है? जब आपका एनांग विकार है, अर्थात जो आपका अंग विकार हो, जैसे शीर्षा खलवाट कर्णेन बधिरः, क्या अक्षराकार है, पादेन खंज है, ये सब, ठीक है। गम धातु लिट लकार प्रथम पुरुष द्विवचन का रूप बताना है। तो लिट लकार देखिएगा प्रथम पुरुष द्विवचन में, जगाम जगमतु जगमथु जगम, क्या होगा? तो ये जगमतु बनेगा। विकल्प भी आपका सही उत्तर हो जाएगा। भू धातु लुंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है, अभूत अभवत अभवेत बभू, तो क्या हो जाएगा? लुंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन में क्या बनेगा? अभूत बनेगा, ठीक है। अभूत लंग लकार में बनेगा, भवेत लिंग लकार, ओ विधिलिंग लकार में बनेगा, ठीक है। द्रक्ष सिर क्रिया का लकार है, लुट रिट लंग लुंग लट, तो लिट लकार है, क्या होगा? विकल्प भी आपका लिट लकार अर्थात भविष्यत काल में द्रक्षति द्रक्षता द्रक्षंत, द्रक्षसी द्रक्षता द्रक्षत, द्रक्ष्यामि द्रक्षावः द्रक्ष्यामः। पठ धातु लंग लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप बताना है। पठेयु होगा नहीं, पठंती होगा नहीं, अपठन अपठत, तो क्या होगा? लंग लकार भूतकाल के अर्थ में आपको बताना है, तो अभवत अभवताम अभवन, तो क्या होगा प्रथम पुरुष बहुवचन में? तो अपठन होगा, ठीक है। हाँ, अपठत अपठताम अपठन, हाँ अपठ अपठतम अपठत, अपठम अपठाव अपठाम, ठीक है, ऐसे रूप चलेगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। कर्तरी में कौन सा प्रत्यय है? टाप गीप गीश गीन, तो क्या होगा? कर्त्री धर्त्री, इस सब में क्या होगा? गीप होगा। टाप आपको बताया गया आकारांत से होता है, जैसे आजा एडका, ये सब मेधा, ये सब क्या है? टाप है। गीश, गीश का उदाहरण क्या होगा? सारंगरवि वैदी, है ना। चलिए आगे चले, अरे हाँ, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है हमारा, पठनीय शब्द में कौन सा प्रत्यय है? पठनीय में आपको क्या दिख रहा है? अनी दिख रहा है, तबियत है, तब अनियर यत, तो अनी दिख रहा है, अनियर प्रत्यय होगा। पठनीय, करणीय, चलनीय, खादनीय, लेखनीय, यही होगा ना। तो विकल्प सी सही उत्तर होगा। देय में कौन सा प्रत्यय है? देय में सत्री है, सानस है, तव्य है, यत है। तो देय में क्या दिख रहा है? यह सत्री में अत शेष बचता है, क्या? इसमें हमने सानस में आन और तबियत में तव्य, तव्य है तो तव्य ही, यत में या, तो क्या दिख रहा है? यह तो विकल्प डी आपका सही उत्तर हो जाएगा, यत अचोयत। यह वर्ण का उच्चारण स्थान है कंठ, ताल, मूर्धा, दंत, तो क्या हो जाएगा? कंठ। यह है इचु यशा नाम ताल, ई चवर्ग य और तालब ये वाला श, इसका क्या है? ताल, उच्चारण स्थान तालु है। कंठ का अकुह विसर्जनीय नाम कंठ, अ कवर्ग ह विसर्ग, ये कंठ से बोले जाते हैं। मूर्धा ऋतु रसाणाम मूर्धा, री टवर्ग र और ये वाला श।
मूर्धा से बोले जाते हैं। और ऋतु लशा नाम दंता, ल री तवर्ग और स, ये वाला स दंत से बोले जाते हैं, ठीक है। तो विकल्प भी आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। ग वर्ण का उच्चारण स्थान है तो बताया गया है क्या होगा? कंठ होगा। क्यों? अकुह विसर्जनीय नाम कंठ। अकुह कवर्ग किसमें आ रहा है? कंठ में आ रहा है, तो ग कहाँ आएगा? कवर्ग में। विकल्प सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, दैत्यारी में कौन सी संधि है? ध्यान रखिएगा, दैत्यारी, दैत्य धन अरि, दैत्य धन अरि, इसमें आपको संधि बतानी है, गुण संधि, दीर्घ संधि, वृद्धि संधि, अयादि संधि। तो क्या होगा? दैत्य प्लस अरि, तो आ हो जाएगा, आ और आ मिलकर दीर्घ आ हो जाएगा, आका सवर्ण दीर्घ, दीर्घ संधि है। विकल्प भी आपका सही उत्तर हो जाएगा। शिशुपाल वधम में कितने सर्ग हैं? तो सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, तो आपको पता है शिशुपाल में कितने सर्ग हैं? बीस, उन्नीस रघुवंशम में है, जबकि सत्रह कुमार संभव में, अठारह किरातार्जुनीयम में है, ठीक है। आगे देखिए, अगला प्रश्न है, शिशुपाल वधम के किस सर्ग में गंगा यमुना नदी का वर्णन है? तो किस में है? प्रथम में है, चतुर्थ में है, द्वादश में, त्रयोदश में है। किस में है? बारहवें में है। और किसी का वर्णन याद है? रैवतक वर्णन शायद चतुर्थ में है, और नहीं कुमार संभव तो है हिमालय वर्णन, लेकिन नारद और कृष्ण का संवाद वो संदेश लेकर के आगमन होता है नारद ऋषि का प्रथम सर्ग में, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। नैषधि चरितम में कितने सर्ग स्वीकृत किए गए हैं? अठारह, बीस, बाईस, सत्ताईस। तो आपको पता है कि नैषधि चरितम में बाईस सर्ग हैं, ठीक है। अठारह आपको बताया गया किसमें है? किरातार्जुनीयम में है। बीस आपको शिशुपाल में, सत्ताईस बुद्ध चरितम में कितने हैं? अट्ठाईस है, उसमें अट्ठाईस है। और हर विजय में पचास है, पचास सबसे बड़ा वही माना जाता है। तो विकल्प सी आपका सही उत्तर होगा। मूलतः लगाए थे, मूलतः बुद्ध चरितम की सर्ग संख्या का उल्लेख मिलता है, तो लीजिए अभी बताया ही गया है, अट्ठाईस, बत्तीस, पैंतीस, सैंतीस, कितना होगा? तो मूलतः अट्ठाईस सर्ग प्राप्त होते हैं किसमें? बुद्ध चरितम में। तो आपका विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला देख लीजिए, बुद्ध चरित महाकाव्य में महात्मा बुद्ध को बुद्धत्व की प्राप्ति का वर्णन किस सर्ग में होता है? नौवें में, बारहवें में, चौदहवें में, सोलहवें में, किसमें होता है? बताइए जल्दी जल्दी, किसमें? हाँ, तो चौदहवें सर्ग में बुद्ध के, हाँ, बुद्धत्व की प्राप्ति चौदहवें सर्ग में होती है। विकल्प सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न, शिवराज विजय कितने निश्वासों में विभक्त है? दस, बारह, आठ, छह। तो आपको पता है तीन विराम और बारह निश्वास है, चार चार निश्वासों में विभक्त है, चार तिहाई बारह, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? बारह निश्वास हो जाएंगे, तीन विराम है, विकल्प बी सही उत्तर होगा। तिलक मंजरी किसकी रचना है? विद्यापति, कल्हड़, धनपाल, अगस्त्य की। तो तिलक मंजरी धनपाल की है। किसकी है? धनपाल की है। जबकि कल्हड़ की क्या है? राजतरंगिणी है ना।
ऋतुसंहार है, महाकाव्य है, गद्य काव्य, गीत काव्य, नाटक है। तो आपको पता है कालिदास जी ने लिखा यह है गीत काव्य है। क्या है? गीत काव्य है। विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। गद्य काव्य की बात करें तो आप दस कुमार चरित्र बता सकते हैं, वासवदत्ता हो गया आपका, कादम्बरी कथा हो गया। महाकाव्य में आपका किरात है, नैषध है, शिशुपाल है। नाटक में आपका क्या है, अभिज्ञान है, प्रतिमा नाटक है, उत्तरामचरितम है, सब नाटक तो हैं। गाथा सप्तशती किसकी रचना है? तो ये घटकर्पर की है, अश्वघोष की है, हाल की है, सिद्धसेन दिवाकर की है, तो ये हाल की है। ठीक है, अश्वघोष की रचना क्या है? अश्वघोष की क्या है? बुद्ध चरित्र में महाकाव्य लिखे ही हैं, सौंदरानंद लिखे हैं। ठीक है, घटकर्पर की जानते हैं? शिव शतक के लेखक हैं सोमेश्वर, आनंदवर्धन, गोकुलनाथ, बल्लाल। तो ये गोकुलनाथ की रचना है। किसकी? आनंदवर्धन की आपको पता ही है, ध्वन्यालोक जो कि आनंदवर्धन की काव्य शास्त्रीय ग्रंथ है। और बल्लाल की, बल्लाल सेन। महाकाव्य में कम से कम कितने सर्ग होने चाहिए? अट्ठाईस, पैंतीस, आठ, बारह। तो क्षमता आठ होने चाहिए। कितने? महाकाव्य में कम से कम आठ सर्ग होने चाहिए। ठीक है, तो विकल्प सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, आठ सर्ग होने चाहिए। महाकाव्य में अंगिरस नहीं होता है, श्रृंगार, वीर, शांत, रौद्र। तो रौद्र नहीं होता। देखिए श्रृंगार होता है, वीर होता है, शांत होता है। क्योंकि नैसर्गिक चरित्र में आपको श्रृंगार मिलेगा, शिशुपाल में आपको वीर मिलेगा, किरात में वीर मिलेगा, महा और महाभारत में शांत रस मिलेगा, है ना, जो कि महाकाव्य ही तो है, लेकिन रौद्र नहीं है इनके अंगिरस। सभी रूपकों का सामान्य लक्षण किसके समान है? भाड़ के, प्रहसन के, प्रकरण के, नाटक के। क्या होगा? सभी रूपकों का सामान्य लक्षण नाटक से संबंधित है। विकल्प डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। स्वप्नवासवदत्तम नाटक में कुल कितने अंक हैं? पाँच, छह, सात, आठ। तो भूल के बीच सात मत लगाइएगा। प्रतिमा नाटक में सात है, अभिज्ञान शाकुंतलम में सात है, उत्तरामचरितम में सात है, ठीक है, लेकिन स्वप्नवासवदत्तम में कितने हैं? छह है, जो कि भाष ने लिखी है। किसने? तेरह नाटकों में स्वप्नवासवदत्तम का लिखा गया नाटक है। संस्कृत नाट्य शास्त्र में रूपक के कितने भेद हैं? तो दस। रूपक के कितने भेद बताए गए हैं? दस, आपको पता ही है। संस्कृत नाट्य शास्त्र में उपरूपकों के कितने भेद हैं? तो दस, चौदह, अठारह, बाईस। तो आपको पता है कितने होने चाहिए? अठारह होने चाहिए। विकल्प सी सही उत्तर हो जाए। उपरूपक अठारह है, रूपक दस है। निम्नलिखित में से किसका मत है कि संस्कृत नाटकों की उत्पत्ति स्वांगवाद से हुई? प्रोफेसर हिलब्रांड, स्टेन कोनो, उपयुक्त दोनों, डॉक्टर पिशेल। तो क्या हो जाएगा? उपयुक्त दोनों, हिलब्रांड और स्टेन कोनो दोनों लोग स्वांगवाद से उत्पत्ति मानते हैं। चलिए विकल्प सी आपका सही उत्तर है। अगला देख लीजिए, किसने यह विचार व्यक्त किया कि पुत्तलिका नृत्य से नाटकों की उत्पत्ति हुई? तो professor Ridgway, professor Luders, professor Windisch, doctor Pischel. तो क्या हो जाएगा? डॉक्टर पिशेल। डॉक्टर पिशेल ने पुत्तलिका नृत्य से नाटकों की उत्पत्ति बताया है। ठीक है, विकल्प डी आपका सही उत्तर है।
अगला, प्रयाग प्रशस्ति किसकी रचना है? प्रवर सेन की, हलायुध की, हरिषेण की, बाणभट्ट की। तो प्रयाग प्रशस्ति हरिषेण की है। विकल्प सी आपका सही उत्तर है। यजुर्वेद का प्रतिपाद्य विषय है ज्ञान, कर्मकांड, स्तुति, गान। तो यजुर्वेद का प्रतिपाद्य विषय क्या है? कर्मकांड, जबकि ऋग्वेद का ज्ञान है। और गान किसका? सामवेद का है। अथर्ववेद का क्या है?
अथर्ववेद का
कर्मकांड है। कर्मकांड तो यजुर्वेद का है, गान सामवेद का है, ज्ञान आपका उनसे है, ऋग्वेद से है। ठीक है।
रस
जैमिनी शाखा किस वेद से संबंधित है? ऋग्वेद से, यजुर्वेद से, सामवेद से, अथर्ववेद से। तो जैमिनी शाखा किससे संबंधित है? रामायणी, जैमिनी, ये सब किससे संबंधित है? सामवेद से संबंधित है। कौथुम शाखा, रामायणी, जैमिनी, ये तीनों सामवेद से है। ठीक है। अध्वर्यु से युक्त वेद है। अध्वर्यु किसके, किससे संबंधित है? यजुर्वेद से। ऋग्वेद से होता है। अथर्ववेद से, अथर्ववेद से कौन संबंधित है? सामवेद से उद्गात्री। सामवेद के उद्गात्री हैं।
सामवेद से सामवेद का गांधर्व वेद है अथर्ववेद का स्थापत्य वेद।
हाँ, लेकिन यजुर्वेद का धर्यु नहीं, अथर्ववेद का धनुर्वेद है, सर्पवेद है। ठीक, उपवेद नहीं, अध्वर्यु हो इनके ऋषि, वो ऋषिगण हैं।
उपवेद ना?
होता है ऋग्वेद के, यजुर्वेद के अध्वर्यु, अथर्व वो सामवेद के हैं उद्गात्री। मिला? अथर्ववेद के नहीं बताएं, ब्रह्मा है। हाँ, ब्रह्मा। अपरितोषाद विदुषाम न साधु मन्ये प्रयोग विज्ञानम, यह सूक्ति किस ग्रंथ से संबंधित है? उत्तरामचरितम से, महाभारतम से, विज्ञान शाकुंतलम से, किरातार्जुनीयम से। तो कहते हैं जब तक विद्वानों को हम अपनी बातों से संतुष्ट ना कर लें तब तक मुझे संतुष्टि नहीं होती, ऐसा सूत्रधार कहता है अभिज्ञान शाकुंतलम के प्रथम अंक में। विकल्प सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है। गंडस्य ऊपरी पिंडक संवृत्तः क्या है? सूक्ति है, काव्य लक्षण है, मुहावरा, उपरोक्त में से कोई नहीं है। यह मुहावरा है, विदूषक कहता है दुष्यंत से शकुंतला के आने पर। विकल्प सी सही उत्तर है। हाँ, दुष्यंत की मन स्थिति जानने के लिए मेनका ने अपनी किस सखी को भेजा था? सानुमति को, उर्वशी को, रंभा को, तिलोत्तमा, तिलोत्तमा को। तो आपको पता है सानुमति की चर्चा षष्ठ अंक में आता है और षष्ठ अंक में भेजा जाता है, वो आती हैं दुष्यंत के बारे में देख के सुन के जाती हैं। तो विकल्प ए आपका सही उत्तर हो जाएगा, सानुमति। मैत्रेय विदूषक किस नाटक से संबंधित है? आपको पता है, मृच्छकटिकम से है, मालविकाग्निमित्रम से, विज्ञान शाकुंतलम से, स्वप्नवासवदत्तम से है। तो मृच्छकटिकम से कौन है? मैत्रेय। विदूषक माधव किससे है? विज्ञान शाकुंतलम से। ठीक है। वसंतक है स्वप्नवासवदत्तम से। मेघे माघे गतम वयः सूक्ति किस विद्वान के द्वारा कही गई? मल्लीनाथ सूरी, राजशेखर, वल्लभ देव, माघ। मेघे माघे गतम वयः ये किससे संबंधित है? मल्लीनाथ सूरी से। ये कल भी आपके प्रश्न आया था, ध्यान रखिएगा। विकल्प ए आपका सही उत्तर है। अगला देख लीजिए, विक्रमोर्वशीयम का नायक है, कौन नायक हो सकता है? विक्रमादित्य है, अग्निमित्र है, विक्रम है कि माधव है? तो विक्रम और उर्वशी, तो पुरुरवा है ना, और उर्वशी की नायिका है, तो विकल्प सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। राघव विलास किसकी रचना है? राजशेखर की, कुंतक की, भरत की, विश्वनाथ की। तो राघव विलास किसकी है और साहित्य दर्पण जिसकी है उसी की है। तो किसकी है? विश्व आचार्य विश्वनाथ की है। डी विकल्प सही उत्तर हो जाएगा। भरत की क्या है? नाट्यशास्त्र है। और कुंतक का क्या है? वक्-, वक्रोक्ति, वक्रोक्ति क्या?
हाँ वक्रोक्ति जीवितम राजशेखर का?
राजशेखर सुरत तिलक के भी है ना?
राज तिलक राज तिलक राज
नहीं, क्षेमेंद्र की है सूर्य तिलक। राजशेखर का वो है भाई।
राज तरंगिणी।
अरे राजशेखर के नहीं।
नहीं। अरे भाई, क्या नाम है? गंगा सागर राय लेखक हैं। काव्य मीमांसा।
काव्य मीमांसा राज।
हाँ काव्य मीमांसा।
पाणिनि शिक्षा में दुनिया कितने सर्गों में विभक्त हैं? तो चार, पाँच, छह, सात, ये पाँच प्रकार के बताए गए हैं। दुनिया पाँच प्रकार में विभक्त हैं। विकल्प भी आपका सही उत्तर होगा। घोषवती वीणा का संबंध किस नाटक से है? किस नाटक से है बताइए? सौचारुदत्त से है, मृच्छकटिकम से है, महावीर चरितम से, स्वप्नवासवदत्तम से है। तो ये आपको पता होना चाहिए, घोषवती वीणा स्वप्नवासवदत्तम में आया है। विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। किस स्थान पर शकुंतला की अंगूठी गिरी? किस स्थान पर? मार्ग में कि कण्वाश्रम में कि प्रभास तीर्थ में, शची तीर्थ में?
सचित
तो ये आपको पता होना चाहिए, चतुर्थ अंक में जब उनकी विदाई होती है तो गंगा जी का जब स्तुति करती हैं तो उसी समय उनकी अंगूठी गिर जाती है शची तीर्थ में। विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। अभिज्ञान शाकुंतल में मातल कौन था? दुष्यंत का पुरोहित, दुष्यंत का सेनापति, इंद्र का सारथी, कर्णों का शिष्य। तो ये इंद्र का सारथी था। कौन था? इंद्र का सारथी था। विकल्प सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दुष्यंत का पुरोहित कौन थे? सोमराज थे।
सम्राट
ठीक है, दुष्यंत का सेनापति
भद्र
भद्रसेन, शुरू में ही है। ठीक है, कर्ण के शिष्य सारंगरो सारद्वत हैं और मारीच ऋषि के गालव हैं।
गालो
ठीक है, अभिज्ञान शाकुंतलम की कथा महाभारत किस पर से है? वन पर, सभा पर, आदि पर, शांत पर। तो आप सबको पता है किससे है? विज्ञान शाकुंतलम महाभारत के आदि पर से ली गई है। और सभा पर से आपको पता है शिशुपाल उधम, वन पर से नैषधि चरितम, नलचंपू, किरातार्जुनियम। ठीक है, शांति पर्व सबसे बड़ा पर्व है। अठारह पर्वों में सबसे बड़ा पर्व कौन सा है?
शांति पर्व
शांति पर्व, सही है ना? गंगायाम घोषा किस लक्षणा का उदाहरण है? रूढ़ लक्षण लक्षणा, रूढ़ उपादान लक्षणा, प्रयोजन लक्षण लक्षणा, प्रयोजन उपादान लक्षणा। ठीक है, तो बताइए क्या होगा?
प्रयोजन प्रयोजन
प्रयोजन लक्षण लक्षण।
हाँ, आगे का भी बता पाएँगे, याद है रूढ़ का क्या है? प्रयोजन देखिए गंगायाम घोषा प्रयोजनवती लक्षण लक्षणा का तो है ही। और
रूढ़ी गंगायाम और उपादान यष्टि
ओह एक सेकेंड एक सेकेंड, चलिए चलिए देखते हैं। तो विकल्प सी सही उत्तर होगा। हाँ, क्या हुआ?
रूढ़ी लक्षण लक्षणा रूढ़ी उपादान लक्षणा
हाँ, तो इसका क्या है? रूढ़ लक्षण लक्षणा का उदाहरण।
कलिंग साहस
गंगायाम घोषा
हाँ, ये जान लीजिए, पूछा जाता है बहुत। कलिंग साहसिक और दूसरे का
साहसिक रूढ़ी उपादान
उपादान कुंता
रूढ़ उपादान लक्षण क्या है?
श्वेतो धावत
हाँ,
प्रविशन्ति कुंता
श्वेतो धावत धावत।
श्वेतो धावत।
धावति।
फिर आपको ये गंगायाम घोषा का तीसरा है और उपादान लक्षण, प्रयोजन उपादान लक्षणा
प्रयोजन का गंगा या घोष।
नहीं भाई।
प्रयोजन उपादान लक्षण कुंता प्रविशंति।
हाँ हाँ, कुंताह प्रवेश, ये ध्यान रखिएगा, हर बार पूछा जाता है इसलिए बताया गया।
प्रविशन
ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है हमारा, अगला प्रश्न देखिए, कलिंगा साहसिका किस लक्षणा के भेद का उदाहरण है? अभी बताया भी गया। रूढ़िवती सारोपा लक्षण लक्षणा, रूढ़िवती साध्यवसाना लक्षण लक्षणा, रूढ़िवती साध्यवसाना सोपादान लक्षणा, इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा?
रूढ़यति साधु साधु।
सी ना? क्यों?
बी बी।
रूढ़यति साध्य
बी बी रूढ़िवती
रूढ़वती साधुसाना लक्षण लक्षणा, विकल्प भी आपका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, कलिंगा साहसिका ये किसका? रूढ़वती साधुसाना लक्षण लक्षणा का भेद है। ठीक है, उदाहरण है। और इसका रूढ़वती सारूपा लक्षण लक्षण क्या है?
स्वरूप अश्व श्वेतो धावत श्वेतो धावत।
अश्व श्वेतो धावत, ध्यान रखिएगा, अश्व श्वेतो धावत। और रूढ़वती साध्यवसाना सोदा स उपादान लक्षणा क्या होगा? क्या होगा?
रूढ़वती सारोपदान लक्षण।
रूढ़वती साध्यवसाना सपदान।
अश्व अश्व श्वेतो धावत इसी का है ये।
अच्छा, रूढ़वती सारूपा का
सारोपा का है।
ये इसका उदाहरण हो गया।
लिखना है तीन है ना ये वाला।
देखिए, रूढ़वती साध्यवसाना लक्षण लक्षण श्वेतो धावत उपादान लक्षण, हाँ ठीक है। रूढ़वती साध्यवसाना, रूढ़वती साध्यवसाना लक्षण, रूढ़वती सारोपा उपादान लक्षण, अच्छा इसमें थोड़ा सा अलग है, ठीक है, कोई बात नहीं है। तो आप विकल्प सी देख रहे हैं। और कलिंगा साहसिका का क्या होगा? क्या उत्तर सही था इसमें?
उत्तर हो बी हाँ बी बी बी।
बी उत्तर सही है कि सही सी? बी उत्तर सही है ना, उसी में सब कंफ्यूजन आ जा रहे हैं। आगे देखिए, साहित्य दर्पण के रचयिता कौन है? आपको पता ही है कौन है, आचार्य विश्वनाथ जी हैं।
विश्वनाथ।
मम्मट काव्य प्रकाश के लेखक हैं। राजशेखर अभी भी बताया गया है किसके?
काव्य मीमांसा।
काव्य मीमांसा के हैं। पंडित राज जगन्नाथ किसके हैं? रसगंगाधर के हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, रीतिरात्मा काव्य से किसकी उक्ति है? मम्मट की, कुंतक की, विश्वनाथ की, वामन की। तो ये किसकी है? वामन की। विश्वनाथ का आपको पता है वाक्य रसात्मकम काव्यम पता ही है। कुंतक का क्या है? वक्रोक्ति काव्य जीवितम। मम्मट का क्या है? तद्दोषो शब्दार्थ सगुणा अलंकृति पुनः कॉपी। किसने वक्रोक्ति को काव्य की आत्मा कहा है? कुंतक ने, मम्मट ने, विश्वनाथ ने, राजशेखर ने। तो कुंतक ने कहा है। और बाकी तो पता ही है आपको, विकल्प ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। नाट्य शास्त्र किसकी रचना है? किसकी है? मम्मट की है, माधवाचार्य की है, भरत की, रुय्यक की। तो किसकी रचना है?
भरत
आचार्य भरत की है नाट्यशास्त्र। विकल्प सी सही उत्तर है। ठीक है, अगला देख लीजिए। उत्पत्तिवाद किससे संबंधित है? कई बार ये बताया गया है, भट्ट लोल्लट से, भट्ट शंकुक से, कि भट्टनायक से, अभिनव गुप्त से। तो ये भट्ट लोल्लट से संबंधित किससे? भट्ट शंकुक से क्या है?
अनुमितिवाद।
नहीं भाई, अनुमितिवाद है आपका। हाँ, संक, ठीक ठीक, हमें शंकुक याद है, अनुमितिवाद, ठीक। और भट्टनायक से ये भुक्तिवाद है, और इनसे अभिव्यक्तिवाद है ना, अभिव्यक्तिवाद। अभिनव गुप्त का है अभिव्यक्तिवाद, ठीक है, अभिव्यक्तिवाद। और आपको ये भी पता होना चाहिए, चित्र तुरग न्याय की बात होती है शंकुक में, ठीक है, तुरगादि न्याय की बात होती है। अभिव्यक्तिवाद में पान रसक, पान रसक न्याय की बात होती है ना, पता है कि नहीं? जानते रहिए, पूछा जाता है। अनुमितिवाद के समर्थक हैं, लीजिए अभी भी बताया गया, भट्ट लोल्लट, भट्ट शंकु, भट्ट नायक, अभिनव गुप्त। तो भट्ट शंकुक है। भट्ट शंकुक किससे संबंधित है?
अनुमित।
अनुमितिवाद से है। और इसके आगे तो बताया गया है किससे संबंधित है कौन।
विभावानुभाव व्यभिचार संयोगाद रस निष्पत्ति किससे संबंधित है बताइए?
भरत
आचार्य मम्मट से, आचार्य विश्वनाथ से, आचार्य भरत से, आचार्य वामन से, किससे हैं?
भरत मुनि
हाँ तो भरत मुनि से है, रस के संबंध में बताया गया है। इसी निष्पत्ति को लेकर चारों आचार्यों ने अपना अपना मत दिया है, जो कि भट्ट, जिसमें आचार्य कौन है? भट्ट लोल्लट हैं, भट्ट शंकुक भी हैं और भट्टनायक भी हैं और अभिनवगुप्त भी हैं। ठीक है, चलिए अगला देखिए। अभिव्यक्तिवाद के समर्थक हैं, कौन है अभिव्यक्तिवाद के समर्थक? भट्टनायक, अभिनवगुप्त, भट्ट लोल्लट, शंकुक। अभिव्यक्तिवाद के समर्थक हैं अभिनवगुप्त। विकल्प भी आपका सही उत्तर है। अगला देखिए, वाक्यम रसात्मक काव्यम किस आचार्य का है? तो मम्मट का, आनंदवर्धन का, विश्वनाथ का, जगन्नाथ का, आपको सबको पता ही है। वाक्यम रसात्मकम काव्यम साहित्य दर्पण के प्रथम परिच्छेद में किसने कहा है?
विष्णु।
विश्वनाथ जी ने कहा है। मम्मट का बताया ही गया है। विश्व और जगन्नाथ का क्या है?
रमणीयार्थ
रमणीयार्थ प्रतिपाद का शब्द काव्यम है। तद्दोषो शब्दार्थ सगुणा अलंकृति पुनः काव्य आनंद काव्य से आत्मा ध्वनि है। ठीक है, अगला ध्वनि आत्मा काव्य से इस परिभाषा से संबंध आचार्य हैं विश्वनाथ, दंडी, वामन, आनंदवर्धन। तो विकल्प डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। काव्य की आत्मा ध्वनि है, कौन मानते हैं? ये आनंदवर्धन ही मानते हैं। आचार्य विश्वनाथ ने काव्य का लक्षण साहित्य दर्पण के किस परिच्छेद में किया है? प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ। तो ज़ाहिर सी बात है सभी लोगों ने अपने अपने काव्य का लक्षण प्रथम में ही किया। जैसे आनंदवर्धन ने प्रथम उद्योत में किया, चार उद्योत में क्या है आनंदवर्धन का ध्वन्यालोक चार उद्योत में विभाजित है, जबकि आचार्य विश्वनाथ का साहित्य दर्पण दस परिच्छेद में है।
चार चार उद्योग
आचार्य मम्मट का काव्य प्रकाश दस उल्लासों में है। तो कहने का मतलब है कि इन्होंने प्रथम में ही किया है। और अच्छा उनका हो सकता मम्मट का किसमें है? संस्कार मात्र जन्म ज्ञानम स्मृति कहाँ है, किस दर्शन संबंध है? न्याय दर्शन, सांख्य दर्शन, मीमांसा दर्शन, जैन दर्शन। तो संस्कार मात्र जन्म ज्ञानम स्मृति ये न्याय दर्शन से संबंधित है। किससे? न्याय दर्शन से। सत्कार्यवाद आपका सांख्य दर्शन से है। मीमांसा से क्या है? था तो धर्म जिज्ञासा, पता है कि नहीं?
क्या
और जैन दर्शन से क्या है? सप्तभंगी ने, स्यादवाद, ये सब इन्हीं संबंधित है जैनों से। तर्क संग्रह के अनुसार पदार्थों की संख्या है सात, नौ, ग्यारह, तेरह। तो कितना है? तर्क संग्रह की बात हो रही है, पदार्थ कितने हैं?
सात।
जबकि षोडश है किसमें? तर्क भाषा में।
भाषा मत
ठीक है, नौ है द्रव्य, नौ क्या है?
नौ द्रव्य
हाँ तो ध्यान रखिएगा। आगे देखिए, तर्क भाषा के अनुसार कर्मों की संख्या कितनी है? तो पांच ही कर्म माने गए हैं। कितने? पांच। तो विकल्प सी सही उत्तर है। उत्क्षेपण, अवक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण, निगमन, यही पांच कर्म बताए गए हैं।
प्रसारण।
तर्क संग्रह के अनुसार कारण के कितने भेद हैं ये तो आप बहुत अच्छे जानते होंगे। कितने? समवाय कारण, असमवाय कारण, निमित्त कारण, ये तीन प्रकार के कारण बताए गए जो विकल्प भी आपके सही उत्तर हो जाएगा।
तर्क संग्रह के अनुसार गुणों की संख्या बताइए। बीस, तीस, चौबीस, पच्चीस। तो गुण की संख्या चाहे तर्क भाषा हो चाहे तर्क संग्रह, दोनों में चौबीस पाई जाती है। कितनी? चौबीस पाई जाती है। विकल्प सी आपका एकदम सही उत्तर है। श्रीमद् भगवत गीता के अनुसार निष्काम कर्म का अर्थ है क्या? अनासक्त होकर कर्म करना। विकल्प सी सही उत्तर होगा। ये इसलिए फास्ट हो रहा है क्योंकि पिछले भी वीडियो में आपको ये सब प्रश्न मिले होंगे। और ये देखिए, ये भी देखिए कितना दोहराया गया प्रश्न है, पर अभी ऐसा नहीं होगा। ये आप देखेंगे पहले के पेपर है जिसमें कि दोहराया जा सकता था, पर आप उम्मीद नहीं करते कि, लेकिन हाँ ये कि पुराने पेपर से एक आध प्रश्न आपके मैच हो सकते हैं जो कि संस्कृत में आ रहा है तो कन्वर्ट किया जा सकता है। तो विकल्प सी सही उत्तर है। इसीलिए सब पेपर दिया जा रहा है कि आपके पास यदि कहीं से कोई सुविधा ना हो तो पेपरों को देख लीजिए कैसे कैसे प्रश्न पूछे गए हैं। श्रीमद् भगवत गीता के अनुसार कर्मयोगी को कर्म क्यों करना चाहिए? कीर्ति के लिए, लोक संग्रह के लिए, सुख के लिए, लोक त्याग के लिए। तो लोक संग्रह के लिए। विकल्प भी आपका सही उत्तर हो जाएगा, लोक संग्रह के लिए। ये भी रिपीटेड सवाल है।
दोनों है।
हाँ, गीता का स्वधर्म सिद्धांत है, वर्ण व्यवस्था का सिद्धांत, कर्म सिद्धांत, आत्म सिद्धांत, इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा? गीता में कर्म को ही बताया गया है ना, कर्मण्येवाधिकारस्ते, आप कर्म करो फल की इच्छा मत करो, कर्म के बारे में बताया गया है, तो विकल्प भी आपका सही उत्तर हो जाएगा। जगत ब्रह्म का परिणाम है, विवर्त है, उपयुक्त दोनों है, कि इनमें से कोई नहीं है, तो क्या है? विवर्त है। ठीक है, अपने अपने वजूद को ना छोड़ करके क्या होता है, दूसरे में परिभाषित होने लगता है। ठीक है, जैसे रस, रस्सी में सर्प है कि नहीं। अब विकार क्या है? जैसे दूध का दही बनना, ये विकार है। ठीक है, अध्यास का अर्थ है स्मृति, संशय, भ्रांति, साक्षात्कार, तो ये भ्रांति है। अध्यास मतलब भ्रांति, और यही भ्रांति अज्ञान और माया, इन सब का रूप होता है, इसी को वेदांत में बोला गया है। विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा, इसके कई नाम मिलते हैं। साधन चतुष्टय में कौन नहीं है? अनुबंध चतुष्टय पता है, अधिकारी, विषय, संबंध, प्रयोजन, चार अनुबंध चतुष्टय हो गए। और साधन चतुष्टय भी चार है, नित्यानित्य वस्तु विवेक, यह मूत्रार्थ, फल, भोग, विराग, सीतो और तितिक्षा, ये भी है साधन चतुष्टय में मुमुक्षुत्व
साधन चतुष्टय।
तितिक्षा
मुमुक्षुत्व है।
और
तितिक्षा आत्मसंयम नास्ति।
आत्मसंयम तो नास्ति,
वो नहीं है, यही नहीं है।
नित्यानित्य वस्तु विवेक है, समदम समाधान साधन संपत्त मुमुक्षुत्व, यह मूत्रार्थ फल भोग विराग। ठीक है, चलिए अगला। तितिक्षा किसे कहते हैं? सर्वदा वासनाओं का त्याग, निश्चित विषयों से बाह्य इंद्रियों का निवर्तन, सभी मौसमों को सहन करने का अभ्यास, मन का संयम। क्या हो जाएगा? जो सभी मौसम को सहन कर ले, ठंडी हो, धूप हो, बरसात हो, कोई भी मौसम में अपने को ढाल ले, वो बर्दाश्त कर ले, वही तितिक्षा है। विकल्प सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। जगत की उत्पत्ति का क्या कारण है? अज्ञानोपहित ईश्वर ब्रह्म आत्मा। क्या बताया गया है?
अज्ञानोपहित।
अज्ञानोपहित चैतन्य, यही जगत की उत्पत्ति का कारण है। क्यों ना?
अज्ञानोपहित।
वही विकल्प ए आपका सही उत्तर हो जाएगा।
गलत खत्म हो गया। अच्छा ये देखिए 2003 में, 2003 का पेपर था ना, 2003 में आपके 85 प्रश्न पूछे गए थे। कितने? 85 प्रश्न। तो ये भी आपको पता चलेगा। अब हम लोग कितना प्रश्न अटेंड करते हैं, 125 प्रश्न। अब पहले, पहले क्या, अभी तक तो आपने 2004 तक देखा कि 125 प्रश्न हम लोगों ने पढ़ा, पर आज के पेपर में देखा कि एक सौ पचासी प्रश्न ही हैं। तो आपको केवल इसलिए प्रश्न दिया जा रहा है कि आप इस प्रश्नों से ये जानिए कि आपके कैसे कैसे प्रश्न पूछे जाते थे। पर यह है किसी पर आपको डिपेंड नहीं रहना है, इसी के आधार पे आपको थोड़ा सा और गहराई में जाके पढ़ना है और संस्कृत में पूछा जा रहा है तो उन सबको मतलब को भी समझना है कि कैसे घुमाकर प्रश्न को पूछा भी जा सकता है। तो बस आज इतना ही। नमः संस्कृताय।